22 जन्वरी 2024 को वो एतिहास एक दिन आने जा रहा है जिसका हर हिंदू पिछले 500 सालों से इंतजार कर रहा था 22 जन्वरी को हर एक हिंदू को दिवाली क्यों मनानी चाहिए वो आज इस वीडियो को देखने के बाद आप समझ जाएंगे कि कितने हिंदूों ने राम मंदिर के लिए पिछले 500 सालों में अपनी जान गवाई है जो लोग सोचते हैं कि राम मंदिर विवाद को RSS और BJP ने जन्म दिया तो ऐसा बिलकुल नहीं है ये विवाद पिछले 500 सालों से चला आ रहा है इसका मतलब है आपके दादा जी के दादा जी और उनके भी दादा जी राम मंदिर बनता देखना चाहते थे लेकिन उनका वो सपना पूरा ना हो सका लेकिन आज हम इतने खुशकिस्मत हैं कि करोणों हिंदूों का ये सपना पूरा होता हुआ देख रहे हैं तो चलिए आज हम इस वीडियो में राम मंदिर विवाद का 500 सालों का इतिहास समझते हैं कि कब कब इतिहास में क्या क्या विवाद हुआ और अब 500 सालों की संघर्ष के बाद अब राम मंदिर बनने जा रहा है इस विवाद की शुरुआत हुई 1528 में जब बाबर ने भगवान राम का मंदिर तोड़वा कर बाबरी मस्जिद का निर्मान करवाया लेकिन इस से पहले वो बाग जो बेहत कम लोग जानते हैं कि सबसे पहले भगवान श्री राम के पुत्र कुष ने अयुध्या में भगवान श्री राम का भव्य मंदिर का निर्मान करवाया था महा भारत के युद्ध के बाद अयुध्या उजड़सी हो गई मगर श्री राम जन्म भूमी का अस्तित्व फिर भी बना रहा लगभग सौ इसापूर्व उजजैन के चक्रवर्ती समराट विक्रमा दित्य एक दिन आखेट करते करते अयुध्या पहुँच गए राजा विक्रमा दित्य को इस भूमी में कुछ चमतकार दिखाई देने लगे उन्होंने खोज आरंभ की और योगी वे संतों की किरपा से उन्हें ग्यात हुआ कि ये श्री राम की अवद भूमी है उन्ही संतों के निर्देश से सम्राट ने यहां एक भव्य मंदिर के साथ ही कूप, सरोवर, महल आदी बनवाए उन्होंने श्री राम जन्म भूमी पर काले रंग के कसोटी पत्थर वाले 84 स्थम्बों पर विशाल राम मंदिर का निर्मान करवाया था इस मंदिर की भव्यता देखते ही बनती थी, विक्रमा दित्य के बाद के राजाओं ने समय समय पर इस मंदिर की देख रेख की फिर समय आया चौदहवी शताब्दी का, जब हिंदुस्तान पर मुगलों का अधिकार हो गया और उसके बाद ही राम जन्म भूमी एवं आयुध्या को नश्ट करने के लिए कई अभियान चलाए गए अंततह 1527 से 1528 में बाबर के द्वारा इस भव्य राम मंदिर को तोड़ दिया गया और उसकी जगह बाबरी धाचा खड़ा किया गया इसके बाद 190 सालों तक राम मंदिर को लेकर अयुध्या में कोई हलचल नहीं हुई कारण था उस समय देश के हर कोने पर मुगलों का राज था साल 1707 में जैपुर के राजा सवाई जैसिंग द्वितिये जो की स्वैम राम के पुत्र कुष्टे वंशज थे उन्होंने राम मंदिर के पुनर निर्मान की कोशिश की क्योंकि उनके मुगलों के साथ अच्छे संबंद थे लेकिन काफी प्रयासों के बाद भी वो सफल नहीं हो सके जिसके बाद उन्होंने हिंदूओं की आस्था को ध्यान में रखते हुए बाबरी मस्जिद के बाहर एक राम चबूत्रे का निर्मान करवा दिया ये वो दौर था जब मुस्लिम बाबरी मस्जिद के अंदर नमाज अधा करते थे और बाहर हिंदू भगवान राम की पूजा राम चबूत्रे पर किया करते थे साल 1853 में इस जगह के आसपास पहली बार दंगे हुए और 1869 में अंग्रेजी प्रशासन ने विवादि जगह के आसपास बार लगा दी जिसके बाद भी मुस्लिम अंदर और हिंदू बाहर राम चबूतरे पर पूजा करते रहे साल 1885 में पहली बार विवाद अदालत में पहुँचा निर्मोही अखाडे के महंत रगुवीर दास ने फैजाबाद जिला अदालत में याचिका दायर की थी इसके तहट उन्होंने राम चबूतरे पर छतरी स्थापित करने की अर्जी लगाई जो खारिज हो गई फिर साल 1934 में अयुध्या में राम मंदिर को लेकर फिर से दंगा होता है जिसमें बाबरी मस्जिद की एक दीवार तूट जाती है लेकिन इसके बाद अंग्रेजों के द्वारा इसे फिर से बनवा दिया जाता है लेकिन मस्जिद के अंदर मुसल्मानों के घुसने पर पाबंदी लगा दी जाती है ये वो दोर था जब देश पर अंग्रेजों का राज था और कांग्रेज देश को आजाद कराने की लड़ाई लड़ रही थी लेकिन कांग्रेस के एजेंडे में राम मंदिर का मुद्दा कहीं दिखाई नहीं पड़ता था फिर भी हिंदू राम मंदिर की आवाज लगातार उठा रहे थे जब ना देश में अपनी सरकार थी ना इतने ज्यादा धार्मिक संगठन ना RSS मजबूत था और ना ही मीडिया स्वतंत्र था फिर आता है साल 1949 देश अंग्रेजों के शासन से आजाद होता है और हिंदू सोचते हैं कि अब तो हम आजाद हो गए हैं अब तो हम आसानी से बाबरी मस्जिद को तोड़ कर फिर से राम मंदिर स्थापित कर देंगी और शुरू होता है असली राम मंदिर विवाद तीन दिसंबर 1949 को विवादेट धाचे के अंदर से घंटियों की आवाज आने लगती है पता लगता है कि वहाँ भगवान श्री राम की पूजा हो रही है विवादेट धाचे के अंदर से भगवान राम की मूर्तिया मस्जिद में पाई जाती हैं हिंदूों का कहना था कि बीती रात मंदिर के अंदर भगवान राम प्रकट हुए हैं जबकि मुसल्मानों ने आरोप लगाया कि किसी ने रात में चुपचाप मूर्तियां वहां रख दी थी जैसे ही ये खबर फैलती है मुसलिम और हिंदू पक्ष्ट के लोग भारी संख्या में विवाद धाचे के आसपास जुड़ने लगते हैं मामला इतना भर जाता है कि विवाद की खबर उस वक्त के प्रधान मंत्री जवाहरलाल नहरू को मिलती है प्रधान मंत्री वहां के जिला कलेक्टर केके नायर को आदेश देते हैं कि मूर्ति को हटा कर पहले जैसी इस्तिती बहाल की जाए लेकिन जिला कलेक्टर केके नायर ने दंगों और हिंदुओं की भावनाओं के भड़तने के डर से इस आधेश को पूरा करने में असमर्थता जताते हैं 27 दिसंबर 1949 को फिर से जवाहरलाल नेहरु की एक चिठ्थी आती है जिसमें फिर से ही आधेश दिया जाता है कि वहां से मूर्तियां हटाई जाए जिसके दबाव में तातकालिक जिला कलेक्टर केके नायर अपना इस्तीफा दे देते हैं और चिठ्थी के जवाब में प्रधान मंत्री को सलाह देते हैं कि इस विवादित इस्थान पर ताला लगा दिया जाए प्रधान मंत्री जवाहर नाल नहरू को जिला कलेक्टर की सलाह इतनी अच्छी लगती है कि वो इस्तीफिय को नामन्जूर करते हुए इसे विवादित धाचा मान कर ताला लगवा देते हैं साल 1950 से लेकर साल 1983 तक हिंदूओं के द्वारा अदालत में अलग-अलग अर्जियां दाखिल की गई लेकिन उनको नामन्जूर कर दिया गया फिर आया साल 1984 जब विवादित धाचे की जगह मंदिर बढ़वाने के लिए विश्व हिंदू परिशद ने एक कमेटी गठित की ये वो दौर था जब बीजेपी, आरेसेस और विश्व हिंदू परिशद राम मंदिर आंदोलन को मजबूत करने में लगे थे साल 1985 में राम मंदिर विवाद में एक नया मोड आता है शाहभानो केस में सुप्रीम कोड उनके पती को गुजारा भत्ता देने का आदेश सुनाता है लेकिन मुसल्मानों को खुश करने के लिए राजीव गांधी संसद में एक कानून पास करते हैं जिसमें सुप्रीम कोड का आदेश बदल दिया जाता है और मुसल्मान को गुजारा भत्ता देना अनिवार्यता से हटा दिया जाता है इस फैसले के बाद हिंदू नाराज हो जाते हैं और फिर हिंदूओं को खुश करने के लिए राजीव गांधी राम मंदिर का ताला खुलवाते हैं और पूजा शुरू करवाते हैं इस फैसले से अब मुस्लिम डाराज हो जाते हैं और बाबरी मर्जिद एक्शन कमेटी का गठन करते हैं इसके बाद के सालों में राम मंदिर को लेकर अलग-अलग विवात तेजी पकरते रहे लाल क्रश्न आडवानी सोमनाथ से अयुध्या तक रत यात्रा करते हैं इस यात्रा की जब आप पुरानी फोटोज और वीडियोज निकाल कर देखेंगे तो प्रधान मंत्री मोदी आपको वहां भी दिखाई देंगे इसी बीच बुलायम सिंग यादाव पर कार सिवकों पर गोली चलवाने के आरोप लगे गुजराद दंगों से लेकर गोधरा कांड तक कई विवाद जो राम मंदिर से ही जुड़े हुए हैं फिर आता है वो दिन जिसे कुछ लोग शौरे दिवस और कुछ लोग काला दिन के रूप में मनाते हैं 6 दिसंबर 1992 को VHP, BJP, RSS और शिवसेना समेथ दूसरे हिंदू संगठनों के लाखो कारे करता अयुध्या पहुँच जाते हैं उस समय कल्यान सिंग उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री थे और उन्होंने रामभक्तों पर गोली ना चलाने का पुलिस को आदेश दिया था लेकिन भारी भीड ने विवादित बाबरी मस्जित पर धावा बोल दिया और बाबरी मस्जित के तीनों गुम्बद गिरा दिये गए देश भर में संप्रताइक दंगे भड़क गए जिनमें 2000 से ज्यादा लोग मारे गए कल्यान सिंग को बाबरी मस्जित गिराने के देड़ घंटे बाद इस्तीफा देना पड़ा और उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपती शासन लगा दिया गया इसके बाद कुछ सालों तक ये मामला शांत रहा लेकिन जैसे ही नभे के दशक में केंदर में बीजेपी के अटल जी की सरकार आई राम मंदिर की मुहिम फिर से तेजी पकड़ने लगी आर्केयोलोजिकल सर्वे ओफ इंडिया को ये मामला सौपा गया ताकि ये पता लगाया जा सके कि वहां पहले मंदिर था या मर्जिद और जैसे ही Archaeological Survey of India के सर्वे की रिपोर्ट आती है ये साफ हो गया कि विवादित जगहे पर पहले मंदिर था और इसी के आधार पर साल 2010 इलाहबाद हाई कोट ने अपने फैसले में विवादित इस्थल को सुनी वक्वबोड, रामलला विराजबान और निर्मोही अखाडा क के बीच तीन बराबर हिस्सों में बाटने का आधेश दिया मगर तीनों ही पक्ष इस फैसले से खुश नहीं हुए और ये विवाद जा पहुंचा सुप्रीम कोट साल 2011 में सुप्रीम कोट ने अयोध्या विवाद पर इलाहबाद हाई कोट के फैसले पर रोक लगा दी अग सुप्रीम कोट में राम मंदिर का मामला सुनवाई के लिए तेजी पकड़ता है छह अगस्त 2019 से सुप्रीम कोट में आयोध्या मामले की रोजाना सुनवाई शुरू होती है हर दिन दोनों पक्षों को सुना जाता है और 16 अक्टूबर 2019 को आयोध्या मामले की सुनवाई सुप्रीम कोट के पाँच जजों की बेंच ने राम मंदिर के पक्ष में फैसला सुनाया दो दशमलव साथ साथ एकर विवादित जमीन हिंदू पक्ष को मिली मर्जित के लिए अलग से पाँच एकर जमीन मुहिया कराने का आदेश चारी किया गया और इसी के साथ करीब चार महीने बाद 25 मार्ज 2020 को तकरीवन 500 साल बाद राम लला चबूतरे और टेंट से निखल कर फाइबर के मंदिर में शिफ्ट हुई राम मंदिर के लिए ट्रस्ट बनाया जाता है और मंदिर का निर्मान शुरू होता है 5 अगस्त 2020 को प्रधान मंत्री मोदी राम मंदिर का भूमी पूजन करते हैं और करीब दो सालों बाद 22 जनवरी 2024 को वो दिन आने वाला है जब हर एक हिंदू की 500 सालों से चली आ रही ये लड़ाई खत्म होने जा रही है इसलिए सालों के संगर्ष लाखों हिंदूों के बलिदान के बाद 22 जनवरी का दिन दिवाली के रूप में तो बनता है आप राम मंदिर की प्रान प्रतिष्ठा का ये जश्न कैसे बनाने वाले हैं हमें कमेंट में लिख कर जरूर बताएं श्री राम मंदिर के इतिहास के बारे में हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी हमें पूरी उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी और अगर आप भी एक सच्चे राम भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में जै श्री राम जरूर लिख कर जाएं साथ ही अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो शेयर के बटन पर क्लिक करके इस अच्छी जानकारी को ज्यादा से ज्यादा लोगों में फैलाएं जिस से आपके दोस्त और रिष्टेदार भी कुछ अच्छा सीख पाएं साथ ही आप भी वीडियो को लाइक जरूर करके जाएं आगे भी ऐसी राम मंदिर से जुड़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आती रहेंगी इसलिए अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करके बेल नौटिफिकेशन ओन जरूर कर लें जल्द मिलेंगे ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ और आपको कुछ अच्छा सिखाएंगे तब तक के लिए जै श्री राम